हेलो फ्रेंट्स बारिश की जमा जम में अगर गरम गरम पकोड़े मिल जाए तो क्या कहने आज हम बढ़ाएंगे मूंग दाल के गरम क्रिस्पी पकोड़े तो इसके लिए लिया है हमने आधा कप मूंग की धुली दाल एक बाउल में निकाल लेते हैं और साथ ही आधा कप हमन इसे उपने क्रव्टर निकाल देते हैं अब एक मिक्सिंग जार में विस धाल साथ में विस्टे डाल दिया और चाल निव और अद्रकम को भड़ा सधार भी और चब्सकोड़े और नघ्लटरा फ्रेंगे हमें पकोड़े बनाने हैं तो दाल को दर दर नहींगे तो तो हम जिए टीक जगए तेकी आप्ट हैं कही आप जोटा पीसाह नहीं कि इड़ करना के ऑब अफाई हम अगल तो अब हम ग्राई और करना है अब हम दाल देंगे क según कि अब हमने तुम की धुली निदाल को लिए है इसके थे निकाल लेते था मुए निकाल लेते हैं मौम की धुली निदाल का मतलब हो गया निकाली रखिया ढ़नãy जाल के दो बाखी दाल को मिला लेते हैं घ είναι कहीं कहीं हमें युझ धलid टेक्चर हमें रखना है तो ऐसा टेक्चर पकॉड़ों के लिए लाजवाब होता है अब हम दालों को एक बावल में निकाल लेते हैं यह देखिए यह बिल्कुल ही दरदरा सा है अब हम इसे टेस्ट के अर्डिंग नमक मिला देंगे और नमक मिलाने के बाद हम इसे 2-3 मिनट टेक्चर आप देख रहे हैं बहुत ज्यादा पतला नहीं है यह गाड़ा होने चाहिए तो गाड़ा होगा तो पकॉड़े अच्छे और क्रिस्पी बनेंगे अगर पानी रहेगा तो पकॉड़े क्रिस्पी नहीं बन पाएंगे मिला देते हैं आदा चोटा चमच तो इसे जरूर डालिएगा, अब सभी चीज़ों को मिला लेते हैं, ढग करके अभी से 10 मिट के ड्रेस देते हैं, अब चलिए हम बना लेते हैं एक बड़ी मज़िदार सी चटनी अपने पकोड़ों के साथ खाने के लिए, और ये देखिए, इसके लिए लिया है हमने पुदी अब चाहिए जरूर बताईएगा, और हमें खुशी होती है कि हमारे वीवर्स हमें बताते हैं कि वह हमें किस चाहर से या किस कंट्री से देख रहे हैं, तो एक बड़ा टुकड़ा को आम का निकाल लेने के बाद उसे चील लेते हैं, बस इतनी ही टुकड़ा चाहिए और इ तो इसी तरह कि पत्ले स्लाइस कर लें, आपके अब हम क्या करेंगे कि मिक्सिंग जार में डालेंगे पुदीना की पत्तियों के अधी मुठी पूदीना की पत्तियां, फ्रेश पत्तियां और बढ़ी लाजवाब से खुश्बु आती है, पुदैने की डालने से और एक मु डाल देंगे हमने दो हरीमिचों को डाला है 5-6 लैसन के जवे और एक छोटी प्यास का अधा हिस्सा हमने छील के उसे स्लाइस कर लिया है तो प्यास को भी डाल देंगे और हमारी ये आम पुदिना की चाटनी लाजवापसी बड़ी मजे की बनेगे आदा चमच हम जीरा ये बेशन के सीव है जो आम तोर से चाट वगर या अलग से भी खाया जाते हैं उसके साथ ही हम चाथाई चमच पानी डाल देंगे अब इसे ग्राइंड करेंगे तो इस चटनी की ये खासियत है कि आप इसे तीन से चार दिन के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं तो इसे एक साइड रखते हैं अब हमारा दाल भी तैयार हो चुका है उसमें दो हरी मिर्चे चौप करके डाल देंगे और एक प्यास को हमने चौप करके रखा है इसी तरह से कट किजिएगा लच्छे नहीं बनाने है तो प्यास को भी डाल देंगे थोड़ी से धरिया की पत्त और सबको मिक्स करेंगे बागी चीज़ें पहले ही मिला चुके हैं यानि नमक मसाले बगारा तो फ्रेंट्स इस तरह के चटपटी मसाले दार रेसिपी हमारे चैनल पर मौजूद है आप विजिट करके देख सकते हैं अब हम मिला देंगे जो दाल हमने दो जम चला करके इफेक्ट और मजा तीनों में बहुत फरकाएगा इधर तेल को अच्छी तरह से गरम हो जाए ना तो फ्लेम को हम मीडियम कर देते हैं यानि कि हमें मीडियम फ्लेम पर पकोड़ों को पकाना है तो अभी हमारा तेल मीडियम होट है बहुत जादा गरम तेल में मठ मीडियम फ्लेम के इसी तरह डाल देना है पकोड़ों को और हम एक से डेड मिनट के लिए यह मैं बिल्कुल भी डिस्ट्रब नहीं करना है जब एक से डेड मिनट हो जाते हैं पकोड़ों का रंग भी यानने लगता है तब हम इससे थोड़ा से चला देंगे और जब कोड़ हमारे थोड़ी से क्रिस्पी होने लगे तो इसे अलट पलट की सुनेरा होने तक तलते हैं यह देख है लागन second के पकोड़ी वी सुनेरे होने लगे हैं और इसी तरह से सारे पकॉड़े हम तल लेते हैं आप देख रहे हैं इसका टेक्च्चर आप देख रहे हैं थुरतरी मुंग की दाले भी उपर से दिख रही हैं अंदर से सुनेरे क्रिस्पी लाजवाब और उपर से ये बहुत ही मज़िदार दमदार चटनी तो मद पूछे मज़ा ही आ जाए आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा और इस तरह देखिए चटनी के साथ इन पकॉड़ों का मज़ा तो कुछ और है तो हमारी डिलिशियस मुंग दाल के पकॉड़े बनके तैयार है बहुत लाजवाब प्रिसीपी बनी ह हमारे चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लीजेगा फिर मिलती हूँ आपको कुछ अच्छा नया मज़ेदार ले करके तब तक के लिए अल्लाहफिस अल्लाहफिस